असलाम अलेकूम फिवर्स आइम हसान सर्फराज वेल्कम बैक टो मैं चैनल क्रेटिव हसान गाइस मेरी कजन और मुझे कुकिंग करने का बहुत छोक है तो मुझे जो माइंड बेहना के क्रेटिव में वो कुकिंग भी आती है तो आज मेरा बहुत ही दिलकारा था कुछ स्पाइसी साखाने का तो आज हम बनाने वाले हैं ट्राइंगल गाइड्स तो चलिए चलते हैं गाइड्स जैसे के हम आपको बता चुके हैं के हमें कुकिंग करने का बहुत शोक है तो यहां पर हमने ले लिया है हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून धनिया, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च और हाफ टी स्पून नमक यहां पर हमने ले लिया है तीन टेबली स्पून काउंट फ्लॉर और एक कप बेसन कि तो यहां पर हमने बेसन को स्ट्रेंड कर लिया है और अब हम आड करने वाले हैं और हम अब हम यहां पर इसको अच्छे जम कर लेंगे ए तो घज यहां पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसको और हम इस में टेन टेबली स्पून डालेंगे घाई हमने हिल्दाल कर अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसको हलके हलके पानी से गूंद लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंद देना है तो गाइस यहां पर हमने जो है को गूंद दिया है हमने उसको गूंद कर पान निट के लिए छोड़ दिया था और अब हमने इसका पेड़ा बना लिया है अब हम इसको आटे की रोटी की तरह कर लेंगे तो गाइस मेरी जो बहन है उसकी सुबाब बद्दे है तो वह जिद कर रही थी कि मैंने ट्राइंगल्स नहीं खाने बिलक पतला कर लिए है रोटी जितना आप चैक कर सकते हैं कि हम बना लिया है और बहुत ही खुबसूरत और बहुत मज़दार लग रहा है अब हम इसको कडाई में तल लेंगे इसको हमने अच्छे तरीके से फ्राइब कर लिया है मेरी कज़न गह रही थी कि एक बड़ी स्माइली बना लेते हैं तो हमने थोड़ी सी और वुकर स्पाइसिज डाली है तो आप चेक कर सकते हैं कितने मज़े की लुक का रही है उसकी तो अब हम उसको बार निकाल लेंगे चेक करें अलहमदुल्ला बहुत ही अच्छा और बहुत ही खुबसूरत सा बना है तो गाईज आप चेक कर सकते हैं कितने मज़ेदार और कितना ही डिलिशियस लाग रहा है तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद नहीं या तो लाइक करें शेयर करें और आप बताईएं कि अब का सिरगी मेरी रस्पी अल्ला हाफिज मिलते हैं नेक्स वीडियो में